श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, कल 12 अक्टूबर कार्तिक मास का पहला बुधवार है और आपको मात्र एक इलायची से, एक हरी इलायची से बहुत ही अचूक उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, कार्तिक के पवित्र महीने में हम तुलसी जी का पूजन नित्य करते हैं, रोज करते हैं, लेकिन कार्तिक मास के बुधवार के दिन इलायची का उपाय आपके जीवन में जो भी धन से जुड़ी समस्या है वो दूर करती है। देखिए, करना क्या है, आपको बहुत ध्यान से समझना। आपको एक पात्र लेना है और उसके अंदर शुद्ध जल भरना है, पूरा जल भर दें और साथ में आपको एक इलायची लेना है। देखिए, एक चुटकी सिंदूर लेना है और एक चुटकी आपको हल्दी लेना है और इसी से आपको उपाय करना है। करना क्या है, आपको आपके घर की तुलसी माता जहां कहीं भी हो वहां पर जाना है और तुलसी जी में सबसे पहले देखो जल का पात्र जो है उसके अंदर आपको एक हरी इलायची डालनी है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय का ग्यारह बार जप करके। बहुत ध्यान से इस उपाय को समझना क्योंकि ये उपाय आपकी बहुत सारी समस्याओं को दूर करने वाला है। देखिए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का भी जाप करते हुए आप अर्पित कर सकते हैं, या तो आप महाप्रसाद जननी सर्व सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्यम तुलसी त्वम नमोस्तुते, इस मंत्र का भी तीन बार अगर जाप कर सकते हैं तो आपको करना चाहिए। ये आपके जीवन से दुर्भाग्य को दूर करता है। जैसे ही इलायची वाला जो जल है वो तुलसी जी में बुधवार के दिन अर्पित होता है तो इससे माता लक्ष्मी बेहद प्रसन्न होती है और आपके जीवन में धन का जो भी अभाव होता है वो सब दूर होता है। साथ ही साथ उसके बाद जैसे आपने जल अर्पित कर लिया, देखिए अब आप क्या करेंगे, कुमकुम में थोड़ा सा जल मिलाएंगे, हल्दी में थोड़ा सा जल मिलाएंगे। कुमकुम की टीकी आपको तुलसी जी में अर्पित करनी है और हल्दी भी आपको अर्पित करनी है, इससे उनका श्रृंगार होता है। ध्यान रखिए, कुमकुम जो है वो अखंड सौभाग्य की प्राप्ति कराता है हल और हल्दी जो है वो दुर्भाग्य को दूर करती है। तो दोनों की टीकी आपको लगानी है। और ध्यान रखिए, कार्तिक मास के किसी भी बुधवार के दिन अगर तुलसी जी से कोई भी अगर एक पत्ता अपने आप जमीन पर गिरता है तो उसे आप लेकर के आप आपके धन रखने वाले स्थान पर रख सकते हैं। इससे आपके जीवन में धन बढ़ता ही जाएगा। तो विशेष ये चीज़ भी आप ध्यान रखें। ध्यान रखें, ये पत्ता आपको खुद को नहीं तोड़ना है, अगर नीचे घिरा हुआ बुधवार के दिन ही हो तो ही आपको रखना है। देखिए, ये जो कपड़ा है आप किसी कागज़ में भी रख सकते हैं या तो लाल कपड़े में बांध करके भी रख सकते हैं। ध्यान रखिए, ये जो पत्ता है आपको रात में ही रखना है और ये जो क्रिया हमने बताई है आपको सूर्यास्त के पहले पहले कर लेना है। ध्यान रखिए, ग्यारह परिक्रमा भी आपको तुलसी जी की करना है। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। बहुत ही शुभ दिन है। अगर तुलसी जी का पत्ता मिल जाता है तो बिल्कुल रखिएगा। कल वाले बुधवार पर नहीं मिल पाता है तो अगले बुधवार के दिन आप रख सकते हैं। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।